ओके दोस्तों, अभी आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर हमें sorry something went wrong please try again later. अगर आपको यहाँ पर समथिंग वेंट वरिंग की प्रॉब्लम अगर आपको free fire एप्लीकेशन के ऊपर देखने को मिल रही है, आप जैसे ही फेसबुक अकाउंट लॉगिन करना चाहते हो और आपके पास ये प्रॉब्लम दर्ज दी जाती है। अब यहाँ पर एक चीज़ आपने सुननी है कि यहाँ पर अगर आपको कोई भी और प्रॉब्लम लॉगिन करने में अगर आपको देखने को मिल रही है उसको भी सॉल्व करेंगे, क्योंकि आज का जो टॉपिक हमारा है वो यही है कि हमारा free fire के साथ अकाउंट फेसबुक का लॉगिन नहीं हो पा रहा, इसको कैसे सॉल्व करना है। तो मेरी इस वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहना, क्योंकि आज का जो सोल्यूशन है वो काफी कमाल का है, जिससे दोस्तों सॉल्व करना बहुत आसान है। लेकिन ये जानना आपके लिए भी बहुत जरूरी है कि क्योंकि लाइफ टाइम के ऊपर अगर आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिले तो आप इसको सॉल्व कर सकते हो। अगर आपको अभी देखने को मिली तो एक सेकंड के ऊपर दोस्तों आप इसको चेक मतलब सही कर सकते हो। आपने आ जाना भाईजान यहाँ से बैक। बैक आने के बाद दोस्तों अभी मेरे पास ये देख सकते हो free fire यहाँ पर मौजूद है, ठीक है। अब free fire के ऊपर दोस्तों मैं जैसे टैप करता हूँ, दोबारा से मैं इसको ओपन करता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों मैंने जो इसको किस तरह से लॉगिन किया मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर दोस्तों अब यहाँ पर दोस्तों मेरे पास free fire आ जाएगी, ठीक है। अब जैसे ही मैं इसको लॉगिन पे क्लिक करूँगा तो ये लॉगिन हो जाएगी, क्योंकि मैंने इसको सॉल्व कर लिया था। लेकिन जो मैंने जिस तरीके से इसको सॉल्व किया वो तरीका भी मैं आपको बताऊँगा। अब यहाँ पर दोस्तों मैं जो इसको थोड़ा सा वेट कर लेता हूँ, ये जो लाइन है ये पूरी कंप्लीट हो जाएगी तो हमारे पास लॉगिन का पेज आ जाएगा। अभी दोस्तों हमारे पास यहाँ पर जो है वो यहाँ पर साइन इन का ऑप्शन आ चुका है, मैं इस पर क्लिक करूंगा। अब जैसे मैं क्लिक करूंगा यहाँ पर दोस्तों मेरे पास ये पेज आएगा और यहाँ पर लोडिंग होगी और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हमें साइन इन का ऑप्शन दे दिया जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप इसको सॉल्व कर पाओगे, क्योंकि ये बहुत सारे लोगों के पास आ रहा है। देख सकते हो लॉगिन हो चुका है और साइड पर इस जगह पर मुझे लॉग आउट का ऑप्शन भी देखने को मिल चुका था। इसकी स्पीड थोड़ी सी तेज है तो इसकी वजह से यहाँ पर हमें थोड़ा सा आप बैक करके भी वीडियो को आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर हमें शो किया गया था या नहीं किया गया था। अब दोस्तों यहाँ पर हमारी लॉगिन हो चुकी है, देख सकते हो। अब मैं चलता हूँ बैक। बैक जाने के बाद दोस्तों मुझे करना जस्ट क्या है, यहाँ पर जो आप फेसबुक को यूज़ कर रहे हो ना, इसमें एक तो दोस्तों आपका जो अकाउंट है वो लॉगिन नहीं होगा, यानी कि फेसबुक जो ऑफिशियल ऐप है, जो बड़ी ऐप है, एक तो लाइट होती है, एक फेसबुक होती है। अगर दोस्तों आपका इसके ऊपर अकाउंट वो लॉगिन नहीं है तो फिर वहाँ पर भी आपका अकाउंट लॉगिन नहीं होगा। आपने पहले यहाँ पर लॉगिन करना है, उसके बाद आपने free fire में जाना है। अगर आपका यहाँ पर है तो फिर आपको यहाँ पर जाना है क्रोम ब्राउज़र में। यहाँ पर दोस्तों आपने सर्च करना है फेसबुक। अब जैसे फेसबुक को सर्च करोगे वेबसाइट आ जाएगी, आपने इसको ओपन कर लेना। अब जैसे आप इसको ओपन करोगे और यहाँ पर दोस्तों अगर आपका जो अकाउंट है वो लॉगिन होगा, यहाँ पर अगर फेसबुक पे यहाँ पर आपका अकाउंट जो है वो लॉगिन यहाँ पर होगा, ऐसे दिखाएगा तो फिर करेक्ट है। अगर यहाँ पर आपको ऐसा नहीं दिखाता लॉगिन होगा तो उसको आपने पहले यहाँ से लॉग आउट करना है, फिर आपने जाना है बैक फेसबुक में, ठीक है।
उसके बाद फेसबुक अगर आपने लाइट एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हो तो आपने उसको अनइंस्टॉल कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपने प्ले स्टोर में जाना है, यहाँ पर दोस्तों आपको free fire को सर्च करना है और यहाँ पर दोस्तों जैसे सर्च करोगे आपने इसको पहले अपडेट करना है। उसके बाद दोस्तों आपको फेसबुक एप्लीकेशन को भी जाके अपडेट करना है। उसके बाद दोस्तों आपको सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपने सर्च करना है ऐप्स का ऑप्शन। अब जैसे सर्च करोगे जहाँ पर हमारे स्मार्टफोन की सारी एप्लीकेशंस मौजूद होती हैं, आपने उस जगह पर आ जाना। ये मुझे ऐप्स का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, मैनेज ऐप्स के ऊपर मैं यहाँ पर आ जाऊंगा। यहाँ पर अगर आपको सर्च का ऑप्शन नहीं देखने को मिलता है, नीचे आके आपको ऐप्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, क्लिक करोगे मैनेज ऐप्स के ऊपर आ जाओगे। यहाँ पर दोस्तों आपको free fire और यहाँ पर आपको फेसबुक, इनका क्लियर ऑल डाटा करना है। और दोबारा से दोस्तों फेसबुक का अकाउंट आपका लॉग आउट हो जाएगा। जब आप इसको क्लियर ऑल डाटा करोगे तो आपने इसका पासवर्ड और यहाँ पर फ़ोन नंबर, ईमेल जिस पे बना रखा है आपने याद रखना है। उसके बाद दोस्तों क्लियर ऑल डाटा आपने इसका करना है कुछ इस तरीके से। अब जैसे होगा तो आपने दोबारा से इनको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद free fire पर जैसे ही आप काम करोगे, लॉगिन करने की कोशिश करोगे, हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। उम्मीद करता हूँ इससे आप प्रॉब्लम भी सॉल्व कर पाओगे और लाइफ टाइम के ऊपर आपको इस तरह की प्रॉब्लम नहीं देखने को मिलेगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलिए गाइस यार, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।